सो एवरीबॉडी, कैसे हो आप सभी लोग? आशा करता हूं कि आप लोग बहुत बहुत बढ़िया होंगे। दोस्तों आज के इस वीडियो में जो हम आपके साथ में शेयर करने वाले हैं ये बेस्ट फैक्ट्री इंडस्ट्रीज होने वाला है kolkata लोकेशन के लिए, और ये है Candle factory में जॉब होने वाला है। बहुत आसान काम होगा। आप देखते होंगे कि बहुत सारे लोग इसका बिजनेस जो स्टार्टअप किए हुआ है घर से ही किए हुआ है, लेकिन अभी ये जो है फैक्ट्री इंडस्ट्रीज में काम होगा। और मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं, बहुत बेहतरीन कंपनी है। यहाँ पे आपको सैलरी भी बढ़िया मिलते हैं, प्लस आपको बहुत सारे मेजर फैसिलिटीज भी मिलते हैं। आप लोग से यही निवेदन करता हूँ कि वीडियो को आप लोग पूरा देखो। देखो फैक्ट्री इंडस्ट्रीज में ज़्यादातर रियरली केस में देखे जाते हैं कि आपको रहने के लिए रूम और आपको जो है सो कैंटीन फैसिलिटीज़ उपलब्ध होते हैं। इसमें भी हो सकता है, लेकिन यहाँ पे मेरे साथ में शेयरिंग नहीं किया गया, इसलिए हम आपके साथ में अपडेट नहीं कर पा रहे। वेल वीडियो को पूरा देखना, इसमें सैलरी बढ़िया है, फैसिलिटीज़ बढ़िया है, काम भी दस घंटे की शिफ्टिंग है वाली, इसमें बारह घंटे का कोई शिफ्टिंग नहीं होने वाले। सो यहाँ पे देखिए कैंडल फैक्ट्री है, जॉब प्रोफाइल है लेबर का है, क्वालिफिकेशन नन रिक्वायर्ड, मतलब कि कोई भी पास आउट बंदा है वो कर सकता है। क्वालिफिकेशन इसमें कोई भी रिक्वायरिंग नहीं किया गया है। Any pass candidate can applicable for this vacancy, चाहे वो पांचवी पास ही क्यों ना हो या फिर वो अनपढ़ ही क्यों ना हो, आधार कार्ड लेके आएगा और कंपनी में ज्वाइनिंग कर लेगा। सो यहाँ पे एज अठारह से चालीस साल तक या चालीस साल तक के कैंडिडेट की हायरिंग है। अभी देखो इसमें बहुत सारे वैकेंसी आए थे जिसमें पचास पचास साल के कैंडिडेट को ले रहे थे, लेकिन इसमें चालीस साल तक के कैंडिडेट एलिजिबल है और कर सकते हैं, कोई भी इशूज और प्रॉब्लम्स उन्हें क्रिएट नहीं होंगे, ठीक है ना। यहाँ पे देखिए, अब देखिए यहाँ पे जो है सो इसमें बता दूं सैलरी इसमें मिलेगा, बेहतरीन मिलेगा। वेल सैलरी तो मिलेगा, ड्यूटी दस घंटे की शिफ्टिंग है, सुबह आठ बजे से लेके शाम के छह बजे तक इसमें शिफ्टिंग चलती है। पोस्टिंग की बात करूं, नैहाटी पानपुर लोकेशन में आपका जॉब होने वाला है। ये एक परमानेंट बेसिस जॉब है, जब तक आप काम करोगे तब तक करोगे। फैक्ट्री इंडस्ट्रीज कभी भी आपको नहीं निकालती, अगर आपको निकलने का मन है तो उस केस में आप निकल सकते हो। सेम डे ज्वाइनिंग प्रोसेस है, इमीडिएटली आपका ज्वाइनिंग प्रोसीजर होने वाला है। इसमें सैलरी पर डे मिलेगा आपको साढ़े तीन सौ रुपये पर डे बेसिस, एंड ये कोई फिक्सेबल अमाउंट नहीं होता, ये समय के साथ में आपका सैलरी भी इंक्रीज होता है, लेकिन समय के साथ में होता है। और लेबर का पोस्ट है, कोई भी क्वालिफिकेशन रिक्वायर्ड नहीं किया गया है। आपकी जानकारी के लिए बता दूं, डिस्क्रिप्शन में हमने एक कॉन्टेक्ट नंबर डाला है, आपको उसी कॉन्टेक्ट नंबर पे कॉल करने है, because jobs paid है, फ्री जॉब्स kolkata लोकेशन में नहीं आते। और यहाँ पे Rojgar Bulu Maya पे जो भी अपडेट शेयर कर रहा हूँ वो पेड जॉब्स है, IMAX management service placement agency की तरफ से जॉब्स है, जो कि हंड्रेड परसेंट ट्रस्टेबल है। और आपकी जानकारी के लिए एक बात और मैं आपको बताना चाहता हूँ, देखिए अभी वेबसाइट हमारा आने वाला है, लॉन्च होने वाला है, एंड इनफैक्ट लॉन्च होने वाला है, उस वेबसाइट पे बहुत सारे आपको जॉब्स देखने को मिलेंगे। तो हाँ, kolkata लोकेशन का, ओनली फॉर kolkata लोकेशन का अपडेट होगा, तो इसके लिए इंतजार कीजिए कुछ दिनों का, बहुत सारे जॉब्स हम आपके साथ में शेयर करने वाले हैं। मिलते हैं नई जॉब्स के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।